Dear respected all the teachers मेरा नाम आशीष आनंद भट्ट है। मैं एक गवर्नमेंट टीचर हूँ हाई स्कूल का। मैं आपके सामने एक छोटी सी सजेशन प्रस्तुत करना चाहता हूँ मैथ्स के रिलेटेड। मैथ्स हमारे देश में बहुत ही विलुप्त होने की कगार पे है, लेकिन एक छोटी सी एक्सरसाइज है। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि ये एक्सरसाइज से बच्चों को टेबल्स ज़िंदगी भर याद रहेंगे, बच्चों का आईक्यू बढ़ेगा और बच्चे मैथ में आगे बहुत कामयाब हो जाएँगे। प्रोसेस क्या है कि अगर आप बच्चों को इस तरह से टेबल पढ़ाएँगे, देखिए पहले वाला जो है उसमें टू वन ज़ा, पहले पूरा वन वाला। माइंड में क्या होता है बच्चों के एक एक डस्टबिन बन मैथ में, मैथ की वजह से बना हुआ है। लेकिन ये जब आप एक उनको सेगमेंटेशन वाइड से सेगमेंटेशन वे से पढ़ाएँगे तो बच्चे डेफिनेटली आपके सारे टेबल उनको एक साथ याद रहेंगे। एक बार उन्हें टेबल अच्छी तरह याद हो गया, उनका माइंड का एक एक पैटर्न बनेगा, एक सिंपल पैटर्न जिससे उनको टेबल्स याद रहेंगे और लाइफ में वो कभी भी मैथ में पीछे नहीं रहेंगे। मैंने केजी बच्चों से लेकर टेंथ तक सब पढ़ाया है, सब बच्चे पढ़ाए हैं, बड़े बच्चे भी पढ़ाए हैं। मैंने बारह साल बच्चे पढ़ाए हैं। सो बच्चों की एक माइंड की एक पैटर्न होती है, तो ये एक अन ये एक डिस्टर्ब्ड पैटर्न से उन्हें मैथ समझ नहीं आती है, जिसकी वजह से वो लाइफ में आगे मैथ में नहीं कर पाते हैं। ये एक छोटी प्रोसेस है, ये आप देख सकते हैं जो मैंने ये पैटर्न बनाया है, टू फिर वन, पहले टू फिर थ्री फिर फोर, फिर आप देख सकते हैं अकॉर्डिंगली फाइव सिक्स सेवन एट, आप देख सकते हैं ये टू सेवन ज़ा थ्री सेवन ज़ा फोर सेवन ज़ा फाइव सेवन ज़ा सिक्स सेवन ज़ा एट सेवन सेवन ज़ा एट सेवन ज़ा नाइन सेवन ज़ा। तो ये एक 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 सिंपल पैटर्न है। इसी तरह से सिक्स का है ये, इसी तरह से ये एट का है। सो मैं आपसे चाहता हूँ कि आप ये शेयर करें, आपको बहुत बहुत ही कामयाबी हासिल होगी, बच्चे बिल्कुल सिंपल वे से समझ पाएंगे। Thank you.